नमस्कार स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्लेटफॉर्म पर जहां पर हम लोग पढ़ रहे हैं गडित और दोस्तों गडित में हम लोग पढ़ रहे थे मिक्चर हमारे चार लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं जिसमें हमने टाइट 6 तक करवा दिया था अब ये टाइट 7 आ थे हैं थोड़ा सा लाइट प्रॉब्लम कर रही है आप लोग मैनेज करिएगा थोड़ा सा ठीक है अब दिख रहा है सब कुछ चलो टाइप 7 तो बच्छा टाइट 7 क्या कह रहा है ताइप 7 कह रहा है कि दो तरह के पीतल में तामबे और जस्ते का ठीक है तामबा एक तरफ एक तरफ जस्ता है तामबा और जस्ता है तो भईया एक तरफ है तामबा और एक तरफ क्या है जस्ता है तामबा और जस्ता के क्या कह रहे हैं दो मिक्चर है एक आठ अनुपात 3 का मिक्चर है एक पंदरा अनुपात 7 का मिक्चर है ठीक है तामबे और जस्ते का अनुपात क इतना है, साथ का है, ठीक है, ये भी इधर इस तरफ क्या है, तामबा है, और इधर क्या है, जस्ता है बच्चे, ठीक है, तो ये तो ratio हमें पता चल गया, अब सबसे पहले आप ये दो को पूछ क्या रहे हैं, कह रहे हैं, यदि दोनों तरह के पीतल को पिघला दिया जाए, ठ ये वाला 5 मिलाया जाए, ये वाला 2 मिलाया जाए, ये करने के लिए quantity, जो पहले quantity है, उसको same करना पड़ेगा, quantity का मतलब होता है, मात्रा, जो मात्रा है दोनों तरफ, उसको same करना पड़ेगा, जब मात्रा same हो जाएगी, तो मात्रा जब same होगी, तो इधर वाली 5 मात्रा मि इतना है बच्छे 11 है और इधर कितना है 15 साथ 22 है अब आब बताओ सर जी इधर मात्रा 11 ही है इधर मात्रा 20 है तो इधर दोनों तरफ सेम करने के लिए सर जी 11 को अगर 2 से गुड़ा कर दिया जाए तो 11 दोना 22 हो जाएगा यानि मात्रा इधर भी 22, मात्रा इधर भी 22 तो 2 से गुड़ा आपको रेशियो में भी करना है तो 2 तेही 6, 2 अठ शोला इधर कितना आ गया 15 इधर किसी से गुड़ा नहीं करना है 22 तो है 15 और 7 अब देखो दोनों तरफ क्वांटिटी देखो 16, 6, 2, 15, 7, 2 यानि इधर जो डिबबा था उसमें भी 22 मात्रा थी उतनी क्वांटिटी थी इधर भी 16, 6, 2, उतनी क्वांटिटी थी अब बच्चे इतना तो अगर आपको समझ में आ गया है तो अब कह रहा है ये वाली मात्रा हमने सेम कर ली है दोनो तरफ कुल मात्रा कितनी है 22 है अब कह रहा है यदि दोनो तरफ के पीतल को पिगला कर 5 इंपाद 2 किंपाद मिलाया जाए एक ये पितल एक ये पितल है ये वाला पितल पांच डाला जा रहा है अगर ये वाला पितल पांच डाला जाएगा आप होगे सरजी इसमें पांच का गुड़ा कर दो ये पांच माटेरियल मिलाया जा रहा है ये वाला माटेरियल दो मिलाया जा रहा है तो आप दो से कि पहले वाला क्या है तांबा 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 है है तो तो टांबा तांबा आले लो तो 80 supplying verkos 10 और अनुपाद 14 चाउदा और 34 कुतना 44 अब आप बताओ इसको काटना हमें तो 22 से कड़ दिया गया 22 जोना 44 और 25 उट 100 108 आंसर को कतना गया 5 अनुपाद दो यानि किस अनुपाद पांच अनुपाद दो का मिस्तर बन जाएगा जब पांच अनुपाद दो के अनुपाद में मिलाएंगे जो बड़े बरतन में जो अनुपाद बनेगा ताबा और जस्ता को वो पांच अनुपाद दो का बन जाएगा ठीक है, clear है, चलो, आगे, ये complete हो गया, ये complete होने गाद अगले question पर चलते हैं, जो इसी type का है, क्योंकि एक type के हमने 2 question लिये हुए है, उसको ध्यान से बच्चे समझना है आपको, दो बोतलों में क्रमसा 2.3, दो बोतले हैं, एक ये बोतल, एक ये बोतल, दो बोतल में बच्चे 2.3, एक बोतल में 2.3 का ratio है, एक बोतल में 1.2 का क्या है, है क्या बच्चे, कह रहे हैं कि अमल और जल है, क्या है, अमल और जल है, यानि एक तरफ acid है और एक तरफ water है, एक के बाद बच्चे question में कह रहे हैं कि इन्हें एक अनुपात तीन के अनुपात में मिलाओ यानि ये वाला डिब्बा एक डालो ये वाला डिब्बा तीन डालो लेकिन अईसे कही से मिला दोगे पहले quantity same करनी पड़ेगी मात्रा को क्या करना पड़ेगा बराबर करना पड़ेग इधर डिब्बे में मात्रा उतनी हो इधर डिब्ब्बे में मात्रा उतनी हो तभी तो हम कहेंगे इधर वाला मिलाओ पांच इधर वाला तो इससे पहले हमको मात्रा को same करना पड़ेगा सेम करनो तो तीन दो कितना है पांच है और दो एक कितना है तीन है यानि तीन का गुड़ा इधर करोगे और पांच का गुड़ा इधर करोगे तभी तो सेम हो जाएगी भाई करो तीन का गुड़ा जब इधर करेंगे तो तीन दोना अच्छे तीन का गुड़ा तीन से तीन त प्रफ सेम कर ली है, quantity जो कुल मातरा थी वो सेम कर ली है, अब कहारें एक उनुपात तीन के उनुपात में मिला दो, तो ये वाला भैया एक मिलाना है, और ये वाला मिलाना है, तीन तो गुड़ा मार दो आप, क्या कर दोगे, गुड़ा मार दोगे, च्छै एक कितना हो जाए पंदरच है इकीस अनुपात, नौ और तीस कितना हो जाएगा, उन्तालिस, अब अच्छे जब तक कटेगा, तब तक आपको काटना पड़ेगा, यहां पर देखो कितना आ जाएगा, तीन सत्ते इकीस, और तीन से काटा तो तेरा तिया उन्तालिस, यानि साथ अनुपात, तेरा आपको क्या जाएगा, आपका अंसर आजाएगा, यही आपका क्या है, अंसर है, क्लियर है, तो आपके दो क्वेश्चिन हो चुके हैं, इस टाइप के अगले क्वेश्चिन पर चलते हैं, आप प्रैक्टिस करिए गया इसकी, सब की प्रैक्टिस होनी चाहिए, या ए दूसरे मिस्रण पहले वाले मिस्रण में तीन लीटर मिस्रण मिलाया जाए। आसां सा क्योस्जण है। आपको आप आवाज हमारी क्लियर आ रही होगी। ठीक है। ऐसे कर लेता है जिसमें आवाश आपको पूरी क्लियर आनी चाहिए कोई चलो एक मिस्रण में मदिरा और पानी का अनुपात तीन अनुपात दो है कितना है बच्चे तीन अनुपात दो है यानि एक तरफ तीन अनुपात दो था यह मदिरा है M से मदिरा कर लेते हैं और वाट डबलू से कर लेते, मदिरा और वाटर, 3 अनुपाद 2 में है, ठीक है, दूसरे मिस्रन में, मदिरा और पानी का अनुपाद 4 अनुपाद 5 है, यानि एक दूसरा मिक्चर भी है पहले वाले तीन लीटर मिस्रन में मिलाया जाए ताकि नए मिस्रन में मदिरा और पानी की मात्रा समान हो जाए कह रहे हैं जब ये मिक्चर तो बता दिया तीन डाला जा रहा है ये मिक्चर कितना डाला जाए ये वाला मिक्चर कितना डाला जाए जो बने बरतन में मिक्चर क्या हो जाए मिक्चर में मदिरा और पानी सेम सेम हो जाए यानि जो बना बरतन है उसमें एक अनुपात एक मिक्चर करने के बाद जो ratio बन रहा है वो एक अनुपात एक बन रहा है किसका मदिरा और पानी का ये कहां से निकला है मिस्रल में मदिरा और पानी समान हो जाए यानि जितनी मदिरा होगी उतनी ही पानी होगा ठीक है तो बच्चे सब में एक चीश आपको देखना है ध्यान से मैं इसको थोड़ा से छोड़ कर देता हूँ अब एक चीश देखो हम कहें यहाँ पर सर जी यह अगर ratio है यहाँ पर समझ लो तीन अनुपात दो में मदिरा और पानी ये है तो हम कहेंगे मदिरा कितनी है तो आप तीन नहीं लिख सकते हो दो 30×2 और यहां पर पूछ Mittal य है तो 3 है किसमें 5 में total 5 में यह बलकूल सही लिखा गया तीन करते 5 मदिरा है ठीक है यहां पर पानी पूछा जाता पानी कितना है तो पानी दो है कितने में से तीन दो पांच में से दो में पांच क्या है पानी ठीक है तो यह चीज बच्चे आपको ऐसे करना है अलग करना है तो पहले हम क्या करते मदिरा मदिरा ले लेते हैं इधर से मदिरा लेना है यहां से भी मदिरा यह मदिरा और यह वाटर तो मदिरा यहां से भी लेना है मधिरा यहां से भी लेना है मधिरा मदिरा ले लिया और उसके लäg तो कितना है तो कितना एगा टीन टो पांच न थे पांस मदिरा पहले वाले जिब्बे में ठीक है दूसरे वाले मिक्चर में चार मदिरा है लेकिन टोटल कितना है तो पांचार नौ में चार मदिरा है ठीक है और जो मिक्चर बन रहा है दोनों को मिलाने पर मिक्चर क्या बन रहा है मिक्चर कह रहे हैं उसमें मदिरा और वाटर सेम हो जाता है जब दोनों मिला देते ह तो ये mixture बनना है, तो इसमें mixture में मदिरा और water अगर same है, तो हम कहेंगे मदिरा कितनी है, तो मदिरा एक है, किसने में से, दो में से, एक एक दो, total दो, अब हम कह रहे हैं, यहाँ पर हमें घटाने में दिक्कत होगी, क्योंकि allegation है, हमको तिर्षा घटाना होता है, तो PYQ form, PY calcium लेना परेगा, तो calcium ले लो, 9, 5, 2 calcium कितना आएगा, 90 आएगा, और जितना calcium आएगा, उससे आप क्या करोगे, सब में गुड़ा कर दोगे, सारी भिंड में गुड़ा कर दोगे, 90, 90 और 90, अब बच्चे इसको solo करने के बाद आप बताओ, ऐसे इसको काटा तो कितना आगय 15, 15, 18, 85 होता है, 18, तो 18 तहीं कितना हो जाएगा, चववन हो जाएगा, कितना हो जाएगा, चववन, 9 से 9 काट दिया, तो 4 दाहम कितना हो गया, 40, 2 से इसको काटा तो 45 आगया, ये बीच में रख दो 45, अब तिरच्छा जो जिसमें गटे गटा दो, तो 45 में 40 गया, कितना आएगा 9, यानि आपका ये आ गया है, इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, आपको पूरा समझ में आएगा, और मैं इधर लिख लेता हूँ इसको छोटा करके, आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर क्या करना है बच्चे, यहाँ पर करना क्या है, कि यहाँ पर इसका निकलेगा मदिरा और water same हो जाएगी इसका मतलब यह है तो पाँच और 9, तुमने पहला वाला mixture मिला है तो 9 हो गया है लेकिन यहाँ पर कह रहे हैं 5 नहीं मिला रहे हैं वहाँ पर 3 मिला रहे हैं यानि 5 की value question में कितनी है, 3 है तो एक की value question में कितनी है एक की value 3 बटे 5 है, एक की value कितनी है, 3 बटे 5, लेकिन हमें 9 की value बतानी है, कि दूसरा वाला mixture तो 9 मिला रहे हैं, अगर एक की value 3 बटे 5 है, तो 9 की value into क्या कर देंगे, 9, यानि 9 तरिक 27 बटे कितना आजाएगा, 27 बटे 5 आजाएगा, एंसर आजाएगा, 25 सही 2 बटे कितना 5, 25 स बिल्कुल सही अंसर आगया है, तो चलिए अगले question पर चलते हैं, अगला question आपके सामने, question number 48, भी आप थोड़ा सा समझना पड़ेगा, ये सारे question आपको क्योंकि इजी इजी तो आपने कर ली हैं, थोड़ा सा समझ के करना पड़ेगा, 2 अनुपाद 3, 3 अनुपाद 4, 7 अनुपाद 5 के अनुपाद में सीरप और पानी है, 2 अनुपाद 3, और क्या है 3 अनुपाद 4, और क्या है बच्चे 7 अनुपाद 5, 7 अनुपाद 5, सीरप और पानी है, सीरप पहला वाला सीरप है पानी है, सीरप है पानी है, सीरप है ठीक है मिसरन को तीन बोतलों में रखा गया है तीन बोतलों में रखा गया है ये मिक्चर को कह रहे हैं पहली बोतल में 10 लीटर है ठीक है दूसरी बोतल में 20 लीटर का मिक्चर है 21 लीटर का मिक्चर है और कह रहे हैं कि अब तीसरी बोतल में किस मात्रा का तो तीसरी बोतल में हमने कह लिया X मिस्रण है हमें नहीं पता कितना है कह रहे हैं ना अब तीसरी बोतल में से किस मात्रा में मिस्रण को लिया जाए जिससे कि तीनों बोतलों को अगर तीनों बोतलों को हम मिला दें तो बाद में एक अनुपात एक का मिक्चर रहे अब भया इसे तो मिलाओगे नहीं ठीक है सबका अलग-अलग देखोगे अगर देखो दो अनुपात तीन है तो तीन दो कितना है? तीन दो पांच है और पांच बराबर किसके? दस के अगर 5 बराबर बच्चे 10 के है तो 5 बराबर 10 के है तो 1 बराबर किसके हो जाएगा 1 बराबर 2 के 5 दूना 10 1 बराबर किसके 2 के यहाँ पर 4 तीन कितना 7 के यानि 7 बराबर किसके 21 के क्योंकि यहाँ टोटल मातरा 4 तीन 7 है और है कितनी बोतल में मातर 21 है तो 7 बराबर किस के? 21 के. अगर 7 बराबर 21 के, तो 7 से कार तो 7, 3, 21, 3 से गुड़ा कर तो. एक बराबर किस के आ गया? 3 के आ गया? ठीक है? और यहाँ पर बच्चे हम क्या कर लेंगे? यहाँ पर हम total मात्रा कितनी माल लेते हैं? तो total मात्रा माल लेते हैं ऐसी सीधा direct कि यहाँ पर एक को माल ले हम 7x और 5x, 7, 5, 12x total मात्रा माल ले. तो एक यहाँ पर हम सबको अलग-अलग निकालना है भाई, देखो धान से. एक बराबर 2, 2 दुना कितना हो जाएगा? 2 से गुड़ा कर दो, 2 दुना 4, 2 से 12, 6, 3 दुना को 9, 3 चौक 12, अभी एक हो जाएगा इधर x माना तो एक हो जाएगी 7x, एक हो जाएगी 5x. अब इसमें बताओ भाई, इसमें बताओ कह रहे हैं कि सीरप सीरप अलग-अलग मिला लो, तो सीरप सीरप मिला है तो 9, 4 कितना हो गया? 13, 13 प्लस 7x. अब कहह रहे हैं सीरप के साथ पानी है, पानी-पानी अलग मिला लो. तो पानी-पानी अलग मिला है, तो 12, 6, 18, 18 प्लस कितना? 5x. तो सीरप और पानी का रेशियो क्या हो जाता है? कह रहे हैं, अन्तिम में एक अनुपात हो जाता है, बराबर हो जाता है अब यह 13 क्या है? 13 प्लस 7X बराबर 18 प्लस 5X कर देंगे 5 इधर घटेगा, 7 में आके तो 2X की वैल्यू, 13 इधर घटेगा तो 5 आ जाएगी और X की वैल्यू कितनी आ जाएगी? X की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 2 सही 1 बटे 2 2 सही 1 बटे 2 यानि हमको क्या बताना था? हमको X की वैल्यू अगर 2 सही 1 बटे 2 है हम ऐसे डिरेक लेक लेते हैं X की वैल्यू कितनी आ गई है? 5 बटे 2 X की वैल्यू कितनी आ गई? 5 बटे 2 तो question में कहा रहे है अंतिम मिसरण 1 अनपात 1 हो जाए और यहाँ पर question पूछा कहा अब तीसरी बोतल में किस मात्रा में मिसरण है? तो तीसरी बोतल में 12 X लिया था तब ही तो 7 X 5 X टोटल 12 X तो 7 X 5 X लिया था हमने ठीक है? तो 5 बटे 2 का गुड़ा कर दो तो 5 बटे जैसे ही हमने 2 का गुड़ा किया क्योंकि X की value हमें पता है X की जगा पर 5 बटे 2 रख दिया है तो 2 चंग 12 और 6 पंजे कितना आ गया? तीस यानि कि आपके पहले वाले बरतन में मात्रा कितनी है? तीस है ठीक है? तो यह आपको समझ में आ गया होगा तो चलिए आप एक तरीके से और से लगा सकते हैं इसको मैं बता देता हूँ उसको भी एक तरीका और लगा सकते हैं कि आप डिरेक्ट ऐसे कर देते हैं क्या करते हैं? कि 293 293 है इसका मतलब मैं तुमको बता दू 293 वहीं पर question में जहां लिखा होगा वहीं से सोच लोगे कि इसमें 2 बटे 3 क्या है इसका मतलब है इसमें 2 बटे 3 सीरप 2 बटे 3 नहीं, टोटल कितना है 3, 2, 5 तो 2 बटे 5 इसमें सीरप है और 3 बटे टोटल कितना है, 3, 2, 5 3 बटे 5 क्या है इसमें, पानी है इस ratio का मतलब हमने आपको फिर से बता दिया कि ये syrup है ठीक है अब यही 3 अन पाच 4 का मतलब क्या हो जाएगा 3 अन पाच 4 का भी मतलब सीख लो कि इसमें 3 बटे 4-3-7 3 बटे 7 इसमें क्या है syrup है और 4 बटे 4-3-7 total नीचे रखेंगे 4 बटे साथ क्या है पानी है यह आप जानते हो ठीक है तो भच्चा अगर यह आप जानते हो तो आपको direct वहाँ से लेना है वहाँ से direct लेना है तो मैं लेता हूँ अब देखो भईया कहरे है कि पहली बोतल में 10 लीटर पहली बोतल में कितना है तरफ सीरप ले लेंगे और एक तरफ पानी ले लेंगे तो दस लीटर में दो बटे पांच इसमें सीरप बताओ कितनी है इसमें दो बटे पांच सीरप है टोटल दो तो तीन दो पांच पहले वाली सीरप है पहले वाली सीरप है तो दो बटे पांच सीरप है तो दस इंटू बोतल है उसमें सीरफ देखो कितनी है तो तीन और चार तीन साथ तीन बटे साथ तीन बटे साथ क्या है सीरफ है ठीक है प्लस अब हमने माना जो तीसरी बोतल थी तीसरी बोतल भाईया तीसरा वाला जो मिस्रान था तीसरी बोतल में किस मात्रा का लिया जाए तो हमने साथ बटे बारा सीरप है, तो भाईया इतना आ गया, ये तो पूरी पूरी क्या आ गई, सीरप आ गई है, सीरप आ गई है, अगर एक अनुपात एक का मतलब क्या है, अम्तिम में एक अनुपात एक है, तो दोनों बराबर हो जाएंगे, दोनों दोनों क्या हो जाएंगे, बरा 21 का 7-5-12 यहां स्वरी 4-3-7 और यहां पर 4 4 बटे 7 क्या हो जाएगी 4 बटे 7 सीरप हो जाएगी अब बचा कितना X material बचा तीसरी बोतल में X माना था तो तीसरी बोतल में 5 बटे कितना हो जाएगा 5 बटे 12 भया पानी 5 और 7 बटे 12 5 बटे 12 यह दोनों क्या है एक अनपात एक में मिलाई गई यह भी आखरी में एक अनपात एक में हो जाता है यानि कि दोनों तरफ क्या कर दो बराबर कर दो और इसको solve कर लो यह आपका answer निकाल देगा तुरंट 7 तरी किकीस 3 तरफ को कितना जाएगा? 9 5 दोना 10 दो दोना कितना जाएगा? 4 प्लस 7 बटे 12 यक्स 7 यक्स बटे कितना? 12 बराबर इधर कितना जाएगा? यहाँ पर आजाएगा बच्चे 5 दोना 10 3 दोना 6 7 तरी किकीस 3 चोक 12 प्लस 5 एक्स बाई 12 12 छे कितना है? 18 9 चर कितना? 13 13 18 में गया है तो कितना आ जाएगा? तो बच्चे आ जाएगा 5 यह 18 है यह 18 लिख लो चाहे तो यह 13 लिख लो 13 जब इधर प्लस का इधर जाएगा तो कितना बचेगा? 5 बचेगा? बचेगा? तो 5 इधर बच गया अब ये 5x इधर उठा के लाओगे तो 6x minus बटे 12 minus 5x बटे 12 तो यहां से भी आपका answer निकलाया है कि 7x में 5x घटा दो तो कितना बचाएगा 2x और 2x बटे कितना जाएगा 12 बराबर 15 और यहां से आपने answer निकाल दिया कितना कि 2 चंग 12 यह 5 अच्छा 2 चंग 12 और x की value कितनी आगई 5 चका 30 यानि तीसरी बोतल में हमने x माना था मिस्टनर तो तीसरी बोतल में कितना निकलाया x निकलाया तो आप इस तरीके से भी निकाल सकते हो ठीक है लेकिन थोड़ा सा जब तक आप यह mixture ratio को नहीं समझोगे तब तक मज़ा नहीं आएगी ठीक है ratio को में समझना पड़ेगा ठीक है और कई बार ये सारी चीजे हर बार हम लगाने वाले हैं चलो अगले question पर आदो अगला question आपके सामने type 9 आई चुका है कौन सा चुका है बच्छे type 9 आई चुका है हर बार वही चीज होगी फिर से मैं बता देता हूँ अगर 3 अनुपात 4 वाटर और मिल्क है तो इसमें वगर वाटर पूछेंगे तो तुम कहोगे वाटर सर्जी 3 4-3-7 वाटर कितना है वाटर कितना है 3 बटे 7 है अगर इसमें मिल्क पूछा जाएगा मिल्क इस रेशियो में कितना है तो आप कहोगे मिल्क सर्जी 4 है लेकिन ये 4 है कितने में से 4-3-7 में से तो जब भी ये पूछे तो ये आपको पता होना चाहिए रेशियो आपको दे दिया जाए तो milk कहें तो ऐसे निकालेंगे, water कहें तो ऐसे निकालेंगे, अब अच्छे question पर आजाओ, पचीस की ग्रम मिसरधातू, X को 125 की ग्रम मिसरधातू Y का है, पचीस की ग्रम मिसरधातू X है, और 125 की ग्रम मिसरधातू Y के साथ मिसरित किया जा रहा है, ठीक है, यदि मिसरधातू X में सीसा और रांगा, सीसा और रांगा की मातरा एक अनपाद दो है, एक अनपाद दो क्या है, देखो जैसे अभी हमने बताए वैसे भी बता सकते हैं, सीसा और रांगा, ठीक है, आगे देखते हैं, अब कह रहे हैं यहाँ पर कि दूसरे वाले में ये तो X है, ये X है, ये Y ह वाई में रेशियो क्या है वाई में जो रेशियो है सीसा और वो दो अनपात कितना है तीन है यह सीसा है और इधर क्या है रांगा सीसा और रांगा ठीक अब अच्छे ध्यान से आपको यह देखना है कि यदि मिस्रदातु एक में सीसा और रांगा की मात्रा कनपात एक अनपा खूरượcवो शूर्मinka ब lands्राइब क्या कि जा होगा कप्तशी स सीजॅ कि ये यौला 815 किख्ला। तो आप झाये में बताना बैसे भी कर सकते हो। कि इसमें सीजा कित ना है। एक तरफ शीजा लेख लो। और इससे पहले ही जश्ट बता या मियरा गस 실ote यार्र लो सचो इसको इंहुदर एक तरफ'll लीफजो और एक मिया लेको लेको कि ल अटप निकालते तो इसमें शिचांग्या थिरी में सिचा बता तो पाँगे स सशी ससा वन्यांटोल कितना है वंद्वाई थिरी दिस खतना है वन मचरी अब दूसरे वाले में material कितना था Y वाली धातु जो थी जो X किग्रा Y के साथ 125 किग्रा मिसर धातु Y यानि दूसरी वाली धातु 125 किग्रा थी और उसमें सीसा ये Y वाली है तूसमें सीसा कितना है 2 बटे 3, 2, 5 2 बटे 5 है 2 बटे 5 रख दो ये आ गई ये भाया सीसा पूरा निकल आया अब रांगा रांगा निकल लो रांगा पहले 25 में रांगा कितना है तो 25 में रांगा इधर दो रांगा 2 बटे 2, 1 3, रांगा कितना है 2 बटे 3 प्लस सीसा कितना है तो सीसा है भाया इधर रांगा कितना है तो रांगा इधर 3 बटे 5 है लेकिन वाई वाली धा तो कितनी है? 125 है 125 का 3 बटे 5 और बच्चे इसको जैसे ही solve करोगे तो आ जाएगा 5 से इसको काटा कितना आ गया? 25 दूना 50 यानि 25 बटे 3 25 बटे 3 प्लस 50 और अनुपात इधर कितना आ जाएगा? अब 5 इसको काटा इधर आ गया 25 25 से 75 यानि 50 बटे 3 50 बटे 3 प्लस 50 से 75 या आ गया अब अब अच्छी एक चीज बताओ 50 का 3 से गुड़ा करेंगे 50 तेहीं 150 और पच्चीस कितना हो जाएगा? 175 बटे 3 ठीक है? 3 का 75 से गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा? 225 में 50 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? 275 बटे कितना जाएगा 3 और अनुपात है 3-3 कर जाएगा उपर से भी काट दो ये 25 छक्का डेड़ सो और 25 इक्के पच्चीस 25 इक्के पच्चीस 6 अनुपात ग्यारा 6 अनुपात ग्यारा ठीक है? 25 इक्के पच्चीस 7 अनुपात कितना जाएगा? 11 जाएगा तो ये चीज आपको इस तरीके से देखना है अब ये चीज हम जैसे बताते हैं उस तरीके से ये तो बेसिक मैंने बता दिया ठीक है? करना कैसे था? करना इसको उसी तरीके से था? देखो ध्यान दो ये आप ऐसे निकाल सकतो अब इसको करना कैसे था? कह रहे थे एक डिब्बे में एक डिब्बे में रेशियो क्या था? 1 इश्टू 2 था एक में कितने था? 2 नुपात 3 था अब ये वाली ये वाला 25 मिलाना है 3 का गुड़ा इधर 5 का गुड़ा इधर सेम करने का प्रोसेस को जानतो अब 5 का गुड़ा इधर कर दो 5 इक के 5 5 दूना 10 3 का गुड़ा कर दो 3 दूना 6 3 तरक को 9 अब देखो 5, 10, 15, 16, 15 हो गया लेकिन भाया ये जो पहली वाली ये X दातू है ये कौन सी दातू है X है और ये वाली दातू कौन सी है Y है कर रहे X दातू 25 केजी है तो X दातू को 25 केजी बनो तो इंटू क्या कर दो 25 और ये वाली दातू कितनी है ये वाली दातू बता रहे है 125 केजी है तो ये वाली धातु तुम्हें 125 कर लो और एक और चीज कर सकतो हो कि 25 और 125 को यहां डिरेक्ट काट भी सकतो हो कि अगर यह कट रहा है तो 25 इक 25 और 25 यह भी हो जाएगा ठीक है तो अब देखो एक का गुड़ा करोगे तो इधर तो 5 और 10 आ जाएगा और इधर पांच खक कब 30 और पांच नमा कितना जाएगा 45 आ जाएगा अब बताओ भई यह सीरप है ना पहले वाली पहले वाली क्या है सीरप ही है ना यहाँ पर नई सारी सीसा और यह सीसा 35 यह 10 यह 45 यह कितना हो गया पच्पन, अनुपाद अनुपाद बना दो पांच सत्य पैंतिस और पांच ग्यारहम तो बच्चे आप बताओ ये सरल है कि वो सरल था, तो ये तो बड़ा असान है तो इस चरीके से करेंगे, दोखो 125 ही हमने यहाँ पर काट लिया, 25 पांच से गुड़ा मार दो आप अगर 125 से 6 का गुड़ा मरते, 125 से 9 का गुड़ा मारते और तब भी करते, तब भी आता ना काटते, ठीक है और अभी काट लेंगे तो थोड़ा सासान हो कि हमारे लिए, ठीक है, क्लियर है, चलो अगले discussion पर चलते, अगला भी ऐसे ही करना है Question number 50 Question number 50, ध्यान से समझे बरतन X में दूद और पानी, एक बरतन X है एक बरतन Y है और दूद और पानी है, मिल्क और क्या है water है, X में भी milk और water है, Y बरतन में milk और water है, ठीक है लेकिन इन्हों ने क्या कहा है देखो बड़ ध्यान से समझो कि दूद और पानी के मिस्रण का 120% है फिर से एक पहली वाली लाइन बड़ी ध्यान से रीड करना है बरतन X में दूद और पानी का मिस्रण बरतन X में बरतन Y में दूद और पानी के मिस्रण का 120% है यानि X में 120% है चलो Y में अगर 100% होता Y में अगर 100% होता तो X में कितना है? 120% है कह रहा है ना X में देखो फिर से पढ़ लेते हैं बरतन X में दूद और पानी का मिस्रण भरतन वाई में दूध और पानी के मिश्ट良क 120 है। किस में? एकस में. ठीक है, तो X में 120 यानि वाई में 100% था. ठीक है, इसको बच्चे अगर हमने कहा है ना इसको काट लिया जाता है, काट लिया जाता है इसको % से % अठा दिया, इसको 25 कितना कटेगा, कितना कटेगा भाई, 0 से 0 कट गया, यानि हम इसको काटेंगे किस से, 4 0, 2 5 10, और 2 6 12, 6 और 5, 0 0 ऐसे काट दो, ठीक है, 20 5 100, 20 6 120, ऐसे भी काट सकते, 6 और 5 आ गया, यानि 6 और 5 से आखरी में गुड़ा करना पड़ेगा, अब कह रहे हैं, दूद और पानी 7 5 है, 7 और 5 है कमें, और 1 में कितना है, तो 1 में 3 और 5 है, तो 7 5 12 है, 3 2 5 है, इधर कितना है, इधर 5 है, इधर कितना है, तो 7 5 इधर 12 है टोटल, तो हमने ये तो आपको सिखा, ये बराबर करना पहले, 12 का गुड़ा इधर मार दो, 5 का गुड़ा इधर मार दो, 5 का गुड़ा 5 से थे 35, 25, 12 ते 36, 12 दो ना 24, ये 35, 25 आ गया, ये 36 और 24 आ गया, अभी काटेंगे पीटेंगे नहीं भाई, काटेंगे पीटेंगे बिल्कुल नहीं, आप कह रहे हैं इधर वाला 6 मिलाना था ना इधर वाला 6 भाग है ये वाला भाग 6 है ये वाला भाग 5 है ये बाद में भी कर सकते हैं कि 100% इसको कह रहे थे कि ये वाला जो हिस्सा है ये वाला 120% है इसका ये वाला 120% है तो हम यहां पर कहते ही अगर 100% है, तो यह 120% है, यहीं पर काट लेते हैं, जैसे पहला वाला काटा था, से परसेंट अठा दू यह वाला उपर वाले हिसन ना करते हैं, यह वाला हटा दू, नीचे ही कर लो वह चीज, ठीक है, नीचे कर लो, क्योंकि वो वाला क्विश्चन, अमने इसी वता है, 0 से 0 कर दू, दो पंचे दस, दो चंग बारा यानि 6 से इसमें गुड़ा करना पड़ेगा 5 से इसमें करना पड़ेगा कर दो हाँ, 6 पंचे 30 के 0 आसी लगे 3, 6 तरिक अठारा 18 तीम, 21 210 25 शक्का डेड़ सो 36 पंचे 180 24 पंचे 120 210 में 180 जोड़ो 200 और 100, 300, 390 अनुपाथ 100, 100 और 5, 27 यानि 270 इसको बच्चे काटेंगे हम 0 से 0 कट गया 13, 49 अनुपाथ 397 कितना जाएगा बच्चे 13 अनुपाथ 9 तो 13 अनुपाथ 9 आपका क्या हो गया आंसर आ गया तो यहाँ पर दूद, पानी और दूद यहाँ पर क्या पूछ रहे है मिस्रण में पानी और दूद देखो लेकिन यहाँ पर एंसर हम 9 अनुपाथ 13 देंगे क्यों? क्योंकि यह क्या है यह तुम्हारा पानी ये है पानी ये है और दूद ये है पानी और दूद पूछा गया तो पानी पहले पूछा गया है तो 9 अनुपात कितना आ जाएगा 13 आ जाएगा ये आपका अंसर होगा ठीक है आपका अंसर क्या हो जाएगा 9 अनुपात 13 चलो ये clear हो चुका है अगले question पर शोलते तो अगला question आपके सामने टाइप 10 आ चुका है 15 नंबर मिस्रित चाय के दो मिस्रोण में दारजलिंग और असम चाय के अनुपात एक दारजलिंग की चाय है और एक असम की चाय है जिनका अनुपात क्या है जिनका 4 अनुपात 7 और 2 अनुपात 5 है चार अनुपात 7 है और क्या है दो अनुपात 5 है ठीक है मिस्रित चाय के दो मिस्रोण दो मिस्रोण मिला रहे है दारजलिंग वले एक कम अच्छी है एक ज़्यादा अच्छी है कम ऐसे मिला रहे है इन दोनों मिस्रनों को किस अनुपात में मिलाया जाए कि दार्जलिंग और असम का चाय का अनुपात क्या हो जाए नए मिस्रन में 6 अनुपात 13 हो जाए कह रहे हैं दार्जलिंग की चाय और असम की चाय किस अनुपात में मिलाओ कि मिस्रन बनने के बाद मिस्रण बनने के बाद जो रेशियो बनेगा वो 6.13 को हो जाएगा कितना हो जाएगा 6.13 को हो जाएगा तो आप तो जानतों इसको कैसे करेंगे इसमें पूछे पहले तो 4 की वैली ले लो यहां पर पहली वाली चाहे मिस्री 2 मिस्रण है ठीक है आप बताओ इसमें 4 और 7 मिलाएगा एक 4 है एक 7 है तो इसमें पहला वाला कितना है पहला वाला तो 4 बटे 7,4,11 इधर 2 बटे कितना है 2 बटे 5,2,7 इधर 6 बटे कितना है 6 बटे 13,6,19 और इसको सरल करने का तरीका मैं आपको बता दूँ इसमें तो नहीं बताया था हमने लेकिन इसमें आप सीख लो किसको हम क्या क्या कर सकते हैं यहाँ पर लेखे दे रहा है बचे आप बताओ डेरेक्ट करना गर है तो देखो यहाँ पर इसमें किसका गुड़ा करेंगे इसमें जो गुड़ा करेंगे इनका इनका यहां पर हर में 19 है इसमें 7 है तो 4 में गुड़ा करदो किसका? 4 इंटू ये वाला नहीं छोट देंगी वाला यानि 7 इंटू 19 करदो ठीक है? अब इधर वाले में इनका इनका गुड़ा करदो, इनके इनके नीचे क्या है؟ 11 19 है, तो 2 में गुड़ा कर दो किसका? 11 into 19 जो छूट जाएं, उनके नीचे वाले से गुड़ा करना होता है, जो छूट जाएं अब हमने इसको लेना है, इसको अगर लेना है तो छोड़ा कौन सा है, ये वाला ये वाला छोड़ा है तो उसमें उपर वाला क्या है? 6 है और 6 है तो इसमें इसमें इन हर वाले क्या है? 7 और 11 है अब बच्चे इसको क्या करना है? तिर्चग घटाना है तो तिर्चग घटाने के लिए भी हम आपको नियम बता देते हैं बहुत आसान सा नियम है कि अगर आप इसको लगाएंगे तो बहुत जल्दी से सीख जाएंगे ठीक है चलो घटाओ तो घटाओगे कुछ बच्चे कहेंगे सरजी इसको घटाना है तो गुड़ा कर लो फिर घटा लो असनी से लेकिन आप डिरेक्ट भी घटा सकते हो कैसे देखो इनको अगर इसमें घटाना है तो इसमें common क्या है 11 11 common है 11 अगर खीच लोगे 11 अगर थोड़ी दिए के लिए खीच लोगे तो यहाँ पर 19 दुना कितना बचेगा 38 यहाँ पर सचंग 42 बचेगा 42 में अब 31 घटा दू 42 में 38 घटा होगे कितना आएगा क्योंकि सर जी 42 में 38 घटाएंगे 4 आएगा और 4 आया तो तुमने 11 खीचा था ना 11 को 4 से बुड़ा कितना आया हाँ 11 चोग 44 ठीक अब इधर देखो भाईया इसमें इसमें घटाना है तो अगर इसमें इसमें घटाना है तो बच्चे आप बताओ 4, 7, 19, 6, 7, 11 में कॉमन क्या है सर जी 7 इसमें भी है 7 इसमें भी है तो 7 को बाहर खीच लो तो ये कितना है 19, 4, 76 11, 6, 6 6, 6, 6 और 76 कितना अंतर है 10 का है और 10 का गुड़ा साथ से मार दो कितना आजाएगा 70 आजाएगा ये आपका क्या बन गया बच्चे रेशियो बन गया यही आपका अंसर है तो इसको काट दो 22 अनुपात 35 ये आपका क्या जाएगा अंसर आजाएगा आप इसको गुड़ा करके भी घटा सकतो आप इसका गुड़ा कर लेना इसका भी गुड़ा करने न, इसका भी गुड़ा करने न, ठीक फिर आपस में घटाना तब भी 44 और 70 ही आएगा, clear है, तो भाईया इस तरीके से आपको जब तक नहीं सोचोगे, तब तक मज़ा नहीं आएगी, चलो अगला question, question number 52, question number 52 क्या है, दो मिस्रणों में करने साथ 2 नपात एक और 3 नपात एक के अनपात में सराब है, 2 नपात एक में एक तरफ है, और 3 नपात एक में, ये सराब ये पानी, इधर क्या है, इधर सराब है, और इधर क्या है, पानी है, ये भी सराब है, और ये क्या है, पानी है, ठीक है, सराब और अब कोशन में क्या कह है हैं, थीमानुपाद एक है कि उस उनुपाद को ग्याद करें जिसमें उनहें मिलाया जाना चाहिए ताकि एक नया…. खीय यानि ये मिक्चर मिला दो, ये मिक्चर मिला दो, लेकिन ये नहीं पता है कि ये वाला कितना मिला है, और ये वाला कितना मिला है, वही तो निकालना है हमें, ठीक है, तो कितना मिक्चर बन जाए, पांच अंपाद दो बन जाए, तो हम या तो सराब सराब ले ले ले, या तो हम कहेंगे सराब इसमें कितनी है तो सर जी सराब इसमें दो टोटल कितना तीन इसमें सराब कितनी है तो तीन टोटल कितना तीन एक चार ये भी सराब ये भी सराब तो बनी हुई जो मिक्चर बना हुआ जो मिक्चर है जब मिलाया गया तो एक मिक्चर प्राप्त हुआ इसमें अगर गुडा किया जाए, दो में, दो में किसका गुडा करना, ये तो हटाई दो, ये तो हटाई दो तीन, तो बच्चे इतना तो आपने निकाली लिया है, कैमरा बंद हो गया, तो फिर से देखते हैं, ठीक है, अब ये हमने दो साथ चार इधर लिख दिया, तीन साथ इधर common था 3 से गुड़ा कर दो अनुपात अब इसको इसमें घटाना तो इसमें 4 और 4 common है तो 5 ते 15 साथ दूना 14 14 में घटाएंगे तो एक बचेगा 1 इंटू 4 इधर 1 इंटू 4 तो answer हमारा कितना गया एक इंटू 3 इन तीन होता है और अनुपात कितना चार, तीन अनुपात चार हमारा क्या हो गया, अंसर हो गया, तो क्लियर है बच्चे तो इस तरीके से आपको question यह बड़ी जल्दी से solve कर सकते हो आप, ठीक है, तो अगला question आपके सामने, अगला question आप ध्याम दीजिए, type 11 आचुका है, ठ दो बरतनों में A और B में दूद और पानी मिक्चर, दूद तता पानी का अनुपात, ठीक है, दो बरतन है A और B, समझे इसको, दो बरतन है A और B, ये एक बरतन था, एक बरतन ये था, कह रहे हैं कि इसमें भी दूद और पानी है, इस बरतन जो B बरतन है, इसमें भी अनुपात एक है, यानि चार दूद है, पहले वाला दूद है, चार दूद है, एक पानी है, ठीक मैं दूद पानी लिख नहीं रहा हूँ, सबस जानाब, पांच अनुपात दो, तो पूछा जै पांच अनुपात दो में दूद कितना है, पांच पानी कितना दो, लेकिन सही 7 बटे 9% क्या बच्चा है 77 सही 7 बटे 9% हो जाए तो बच्चे ये क्या कह रहे है कि उस नए मिस्रण में दूद कितना हो जाए 77 सही 7 बटे 9 तो यानि 77 सही 7 बटे 9% को हम चेक करें कितना होता है तो 77 का गुड़ा जब 9 से करोगे आप इसको solve करने 77 सही 7 बटे 9% ठीक है तो 77 का गुड़ा जब 9 से करेंगे तो कितना आ जाएगा भीया आ जाएगा 693 कितना आ जाएगा 693 देखो 9 सते 63 के 3 हासिल लगे 6, 9 सते 63 6 कितना हो जाएगा 69 693 और 7 जोड़ देते हैं पहले गुड़ा करते फिर उपर वाला जोड़ते हैं यानि 7 जोड़ दिया और बटे कितना 9% और इसको जहाँ solve करेंगे तो बच्चे ये आ जाएगा कितना 700 693 में 7 जोड़ दिया बटे 9% तो परसंट अटा है नीचे के आगया 0 आगया 00 कार दिया यानि 7 बटे 9 निकल के आगया कितना आगया 7 बटे 9 निकल के हमसे पूछा जाए 77 साई 7 बटे 9% अगर दूद है तो दूद भिन में कितना है भिन में कितना है दूद 7 बटे 9 है दूद कितना है 7 बटे 2 है यानि यहाँ पर दूद हमको साथ बटे दोग दिया गया तो इधर भी दूद पता करो और जब मिला देंगे दूद दूद तो दूद क्या बनेगा साथ बटे नौ का बनेगा अब मैं इतना ये सब कुछ जो हमने सॉल किया है इसको मैं किनारे कर देता हूँ अब साथ बटे नौ आ गया है तो यहाँ से भईया दूद निकालो तो हम कहेंगे अगर सजी रेशियो से अलग लिखोगे दूद तो चार है लेकिन रेशियो से अलग लिखोगे तो चार बटे दूद कितना हो जाएगा चार एक 5 यहां परदूत कितना है 5 लेकिन रेटियो से लग करोगी तो 5, 5 दो, 7 ठीक है 4 बटे 5 और 5 बटे 7 आ गया लेकिन वहाँ परदूत कितना है तो 7 बटे कितना है 9 बच्चे इसको खमने बताया है कैसे गटाया जाएगा तिर्चा कटाया जाएगा लेकिन उससे पहले बच्चे क्या करना है क्या करना है बच्चे क्या करना है लाल मेरे तो ध्यान दो उपर गुड़ा करेंगे चार बटे पांच में चार का गुड़ा किस से करेंगे साथ और पांच चे इन दो बच गई ना इसको छोड़कर ये बचेना तो इनके नीचे वाले क्या है इसके नीचे साथ है तो साथ इसके नीचे क्या है नौ ठीट इसमें किस से गुड़ा करेंगे तो इसके नीचे कितना है पांच और नौ अब भया इसमें किस से गुड़ा करेंगे तो इसमें किस से करेंगे इसमें क और 7 तो नीचे वाल यह हटा दो अब कोई मतलब के नहीं है अब यहां से आपको बचा क्या मिल क्या गया तो 4 7 9 4 x 7 x 9 यहां पर क्या बचा 5 x 5 x 9 यहाँ पर क्या बच्छा, 7 into 5 into 7, कटाना है बच्छे, common देख लेना, 5 और 5 common है, इसमें 5 और 5 common है, तो 9 पना 45, 7 सते 49, 5 छोड़ दो, जो common है वो छोड़ दो, उसको यहाँ पर लिख लो into में, 5 into, 5 पना 45, 7 सते 49, 49 में 45 गया, कितना आ जाएगा, 9 सतो में जैसे 35 गटा होगे, कितना आएगा, 4 आनूबाथ, इधर इधर गटा लो इजाए, अब यहाँ पर common क्या है, तो बच्चे, यहाँ पर common सरजी हमको 7 दिख रहे है, क्या दिख रहे है, साथ दिख रहे है, 7 साथ common है, तो साथ यहाँ पर लिख लो into म चार नवा 36 35 35 में 36 के कितना जाएगा 1 35 में 36 जाएगा कितना जाएगा तो 5 चक को 20 आ गया यह 20 अनुपाद कितना जाएगा 7 तो यह आपका क्या हो गया अनसर हो गया तो clear है बच्चे तो इस तरीके से आपको question को क्या करना है साल करना है सबसे best method है बहुत जल्दी से लगा सकते इसको clear है तो यह वाला तरीका यह वाला घटाने का तरीका बहुत अच्छा तरीका है आप अगर इस तरीके से लगाएगे तो बहुत जल्दी से question solve कर लेंगे आप इधर से भी लगा सकते थे इधर भी करते तो इधर से भी answer आपका जाता ठीक है चल अगले question पर चलते हैं बच्छे अगला question question number 1 बिल्कुल same question है यह वाला type कर लेते हैं फिर उसके बाद अगले video में हम अगले type करवाएंगे दो बरतन A और B दूद दो बरतन एक बरतन A है करें A, B में दूद और पानी के मिस्रण में दूद तता पानी का अनुपात आठ अनुपात पाँच है कितना है आठ अनुपात पाँच है इसमें दूद और पानी उसमें दूद और पानी कितना है पाँच अनुपात पाँच अनुपात दो है आगे question में कह रहे हैं तदा नुसार उस उक्त दोनों मिस्रणों को किस अनुपात में मिलाया जाए कि उस नए मिस्रण में दूद 79 सही 3 बटे 13 बच जाए तो बच्चे इसकी value तुमको निकालनी है तो इसकी value निकालने के लिए आप इसको solve करोगे ठीक है इसको solve कर लेते पहले तो 79 सही 3 बटे 13 परसिंट को हम क्या खहते हैं तो 69 से गुड़ा करो 13 नविया होता 117 के 7, 80 लगे 11 तुरुचंग 78 और 78 दस होता 88 नवासी यानि 800 97 में 3 जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा 800 900 हो जाएगा 900 बटे 900 बटे 13 परसिंट आजाएगा बच्चे जब इसको पूरे को solve करोगे इसको पूरे को solve करोगे तो बटे PYQ 4 में क्या निकलेगा 900 बटे 13 आजाएगा और 900 बटे 13 अगया है तो परसिंट टाओगे नीचे 2 0 आजाएगे 00 कट गया कितना आगया बच्चे 9 बटे 13 आगया कितना आगया 9 बटे 13 आगया यानि 9 बटे 13 आगया तो यहाँ पर 9 बटे 13 है क्या पहले बाद में अभी पहले इसको किनारे करतें थोड़ा सा इसको हम थोड़ा और छोटा करते हैं यहाँ पर रखते हैं तो 79 सही 3 बटे 13 हमने स्वाल किया तो 9 बटे 13 आगया लेकिन कह रहे हैं कि उस नए मिश्रन में दूध यानि 9 बटे 13 आगया है अगर दूध बच्चे 9 बटे 13 आगया है तो दूध ही पता करो इसमें दूध इसमें पहला वाला है दूध कितना है तो सर जी दूध इसमें दूध इसमें कितना है आठ बटे 13 ठीक है इधर दूध कितना है पांच बटे कितना पांच दो साथ दूध है कितना नौ बटे कितना है नौ बटे 13 है अब यहाँ पर हर वाली वैल्यू दो सेम हो गई यानि अगर यह सेम है ना तो जिसकी जिसकी हर वाली सेम है उसमें गुड़ा नहीं करेंगे सते 63, तो भाईgrass 63 में 56 गया, तो कितना जाएगा, 4, और 65 में 56 knocks गया, कितना जाएगा, 2, तो दू से इसको कार दे कितना गया, एक अनुपाद 2, dom ठीक है, तो एक अनुपाद 2 आपका क्या हो गया, answer हो गया, ठीक है, यहाँ पर कितना आ जाएगा आठ पांच पांच दो ठीक है तो एक बार देख लेते हैं नौ तेरा था कुछ गलत हो रहा है आठ सटे चपन तेरा पचे पैंसट नौ सटे तिरसट पैंसट में तिरसट गया तो दो तिरसट में अच्छा हाँ ये चार कैसे लिख दिया साथ आएगा ना साथ तो दो अनुपात कितना आ जाएगा बच्चे दो अनुपात साथ ये तुम्हारा क्या अंसर है क्योंकि छपपन में 63 गट आएगा तो चार नहीं साथ बचेगा क्लियर है तो इतनी चीज आपको समझ में आ गई है, अगले question पर चलते हैं, अगला question आपके सामने कौन सा है, अगला type change हो गया है, तो बच्चे अगला type कौन सा है देख लेते हैं, अच्छा ये एक ही type बचा हुआ है इसमें, तो कर लेते हैं ये भी, ठीक है, ये भी कर लेते हैं, फिर उसके बाद अगले उस पर चलें या तो तांबा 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 परसंट तामबा था पहले वाले में कितना 10 परसंट तामबा था अब इन्हों ने काई साथ मिला दिया जाता है तो 9 परसंट जस्ता बनता है तो आपको कि सर जी अगर 9 परसंट जस्ता है तो 91 परसंट क्या होगा तामबा होगा तो हम भया ले रहे हैं जब तामबा ही तामबा तो इस तरीके से आपका अंसर कितना हो गया पाँच अनुपात य लेकिन अगर बच्चे अगर बच्चे अप जस्ता-जस्ता लेते तब बी आपका अंसर आता कैसे ध्यांदो कि अगर आप केवल क्या करते जस्ता-जस्ता लेते कि पहली वाली см ahead यлет जस्ता थी, दूसरी वाली धा तुम्हें 4% जस्ता थी, और तीसरी वाली मिस्र धा तुम्हें जो बनी, इनको इनको जब आपस में मिला दिया, इनको इनको आपस में मिला दिया, तो भीया कह रहे हैं, जस्ता कितनी हो जाती, 9% जस्ता बनती है, फिर तिर्चा तिर्चा तिर् कि नौ परसिंग गया गट गया कितना आजये बच्छे 518 क्लियर है तो यह चीज आपका इसको भी जल्दी से देख लेते हैं किसी मिसरदात में सत्तर परसंस सत्ता है तो सत्तर परसंस ले लिए तो दूसरे वाले में पार्बार कितना यह जश्ता है तो बच्चे आप यहां पर देखो ध्यान से कि तामा यहां पर 65 परसेंट हो गया 70-60 कितना 65 बच्चे इधर घटाया तो 5 इधर घटाया तो 5 70 में 65 गटाया तो 5 ठीके अंशर कितना गया 1 आनुपाद 1 कितना गया बच्चे 1 आनुपाद 1 तो यह आपका अंसर है आप जस्ता भी लेके मैं बता देता हूँ, कुछ गलत नहीं होगा, जस्ता लेके अगर लोगे, तो पहले में 30% जस्ता था, बाद में 40% जस्ता था, और एंसरी में कितना है, 35% जस्ता है, क्योंकि जस्ता जस्ता लेना असान है, क्योंकि ये मिलाने के बाद जस्ता दिया है, पहले भी जस्ता दूसरी वाली मिस्रधात में जस्ता दिया था, तीसरी वाली मिस्रधात में जस्ता दिया था, पहले तीस लिया, फिर दूसरी वाली के चालिस लिया, जब दोनों को मिलाया, तो जस्ता कितना बन गया, 35 जस्ता बन गया, इधर से घटाया तो 5, इधर से घटा आपको कोई question कभी लगे कि यहां नहीं समझ में आरे तो बार बार समझे उसको जब तक ना समझ में तब तक समझे लेकिन लगाना सब question है किसी भी आप competition की CGL तक तक तयारी करते हैं तो यह question आपके लिए रामबार है ठीक है तो चली आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलते हैं इसी उत्सा और उमंग के साथ तब तक के लिए जाहिए भारत बंदे मातरम